Bharat jodo yatra देशवासियों को जोड़ने और नफरत को दूर करने, उनके बीच स्नेह और प्रेम बढ़ाने के उद्देश्यों के साथ आगे बढ़ रही है। यात्रा का संदेश है कि व्यावसायिक गतिविधियों में निजीकरण को रोकें। जीमैट फाउंडेशन यात्रा का स्वागत करता है और देश में यात्रा के साथ साथ हर जगह रोजगार मेले का आयोजन करके युवाओं को नए स्टार्टअप शुरू करने में मदद करता है। रोजगार मेले में छात्रों को उद्यमी कैरियर शुरू करने के लिए प्रोत्साहन दिया जाता है। दर्शकों से अनुरोध है कि वे वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों को फॉरवर्ड करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। यात्रा नवयुवकों में बेरोजगारी और महंगाई को लेकर सरकारी तंत्र के विरुद्ध कन्याकुमारी से कश्मीर तक चलेगी। रास्ते में अनेक लोग जुड़ते हैं और राहुल गांधी के साथ अपनी समस्याएं साझा करते हैं। Bharat jodo yatra के यादगार पलों को ताज़ा रखने के लिए तस्वीरों में कैद किया है।
यात्रा में शामिल होते ही संजय दत्त की बहन ने मचा दिया तहलका, मोदी शाह के भी उड़ गए होश। राहुल गांधी की Bharat jodo yatra 2000 kilometre से भी ज्यादा का सफर पूरा करने के बाद राजस्थान से होकर गुजर रही है। राजस्थान में Bharat jodo yatra के आठवें दिन कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के साथ महिला पैदल चली हैं। राहुल गांधी के साथ कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी, उनकी बेटी मिराया, महिला कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष और आधा दर्जन से भी ज्यादा महिला विधायक, महिला संगठनों के प्रतिनिधियों के साथ ग्रामीण महिलाएं भी यात्रा में शामिल हुई। लेकिन इस बीच चर्चा में आई वो महिला जो कि है लेट एक्टर सुनील दत्त की बेटी, वो है प्रिया दत्त। भारत जोड़ने के लिए पहुंची और अपना समर्थन राहुल गांधी को देने पहुंची। Bharat jodo yatra में कई लोग शामिल हो चुके हैं। उसी क्रम में राहुल को समर्थन देने पहुंची हैं प्रिया दत्त, जो सुनील दत्त की बेटी हैं और कांग्रेस पार्टी से एमपी। राहुल महिलाओं को लेकर प्रिया दत्त के साथ अपना कारवां आगे बढ़ा रहे हैं। वीडियो में देखा जा सकता है और वीडियो शेयर कर लिखा गया है, daughter of legendary actor Sunil Dutt ji and Nargis Dutt ji and former Congress MP Priya Dutt INC ji joint Bharat Jodo Yatra.
सरकार द्वारा शिक्षा के क्षेत्र में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप प्रयोग एक गलत कदम था। परिणामस्वरूप विद्यार्थियों के शिक्षा स्तर में भारी गिरावट देखने को मिली। इंदिरा गांधी ने कर्मचारियों के हितों की रक्षा के लिए बैंकों और बीमा कंपनियों का राष्ट्रीयकरण किया क्योंकि कर्मचारी मालिकों के व्यवहार से त्रस्त थे। वर्तमान सरकार ने सार्वजनिक निजी भागीदारी के बुरे प्रभाव से सबक नहीं लिया है और रेलवे, राजमार्ग, हवाई अड्डे, बिजली संयंत्र, प्रेस मीडिया आदि में निजीकरण को बढ़ावा दिया है। सरकार इन क्षेत्रों में केवल दो उद्यमियों को लाभ पहुंचा रही है। इससे कर्मचारियों के हितों का हनन हो रहा है। परिणामस्वरूप देश में जनता को गंभीर बेरोजगारी की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है और आवश्यक वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि हुई है। नौकरी मेले में हम उद्यमशीलता कैरियर शुरू करने के अवसर प्रदान करते हैं।
रोजगार मेले के अन्य लाभ निम्नलिखित हैं। एक, लोगों को नौकरी आईपीआर प्रोडक्ट्स की फ्रेंचाइजी वितरित करके उन्हें उद्यमशीलता कैरियर शुरू करने के लिए नए स्टार्टअप मिल सके। दो, लोगों को भर्ती करे और उन्हें देश में कहीं भी फ्रेंचाइजी सेंटर चलाने के लिए प्रशिक्षित किया जा सके। तीन, पूरे देश में आयोजित रोजगार मेले में लोगों की भर्ती की जाती है। डिग्री, डिप्लोमा या अन्य किसी कोर्स का सर्टिफिकेट देने वाली संस्था की जिम्मेदारी है कि वह छात्रों को नौकरियां उपलब्ध कराए। रोजगार मेले में निम्नलिखित जॉब्स के लिए लोगों की भर्ती करते हैं। एक, रोजगार मेला मैनेजमेंट टीम। दो, इंस्ट्रूमेंट प्रोडक्शन और मार्केटिंग टीम। तीन, BOT social engineering projects planning और एग्जीक्यूशन टीम। चार, education reform video making team. पाँच, printing and publishing, franchisee distribution job आदि। सभी जॉब में part time, work from home भी ऑप्शन हो सकता है। अधिक जानकारी के लिए जीमैट फाउंडेशन, ए बी आठ, आदर्श नगर, दुर्ग, छत्तीसगढ़। केवल जरूरतमंद व्यक्ति ही संपर्क करे। फोन नंबर नौ सात पाँच पाँच शून्य तीन नौ छः शून्य पाँच। जीमैट फाउंडेशन उन लोगों को जोड़ता है जिनके पास किसी कोई नई खोज अथवा तकनीक का पेटेंट या कॉपीराइट प्राप्त है। अधिकतर रिसर्च स्कॉलर्स अपनी खोज का लाभ नहीं उठा पाते हैं। जीमैट फाउंडेशन उनकी खोज के फ्रेंचाइजी मॉडल विकसित करता है और मार्केटिंग में सहयोग करता है। इस प्रकार रिसर्च स्कॉलर्स को सही कीमत प्राप्त करने में मदद मिलती है। नौकरी मेले में हम फ्रेंचाइजी मॉडल की ट्रेनिंग से लोगों को उद्यमशील कैरियर शुरू करने के अवसर प्रदान करते हैं। कृपया वीडियो को पसंद करें और चैनल की सदस्यता लें। यात्रा को बढ़ते हुए 100 दिन हो गए हैं। रास्ते में लोगों की समस्याओं को जानकर कुछ एक ठोस निर्णय लेना आवश्यक है, जैसे शिक्षा में सार्वजनिक निजी भागीदारी को तुरंत वापस ले लिया जाना चाहिए क्योंकि इसने लोगों के घटिया ज्ञान के कारण बड़े पैमाने पर बेरोजगारी पैदा की है। अधिकांश लोगों को डिग्री डिप्लोमा बेचा जाता है। साथ ही अन्य क्षेत्रों में सार्वजनिक निजी भागीदारी को बढ़ावा देने के लिए आगे के कदमों को वापस लिया जाना चाहिए। बेरोजगारी की समस्या को दूर करने के लिए सरकार को बड़ी संख्या में नई नौकरियां पैदा करने के लिए सोशल इंजीनियरिंग परियोजनाओं के विकास पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए।
एक ऐसी परियोजना की चर्चा यहाँ की जा रही है जिससे सार्वजनिक क्षेत्र में लाखों नौकरियां पैदा होंगी। भविष्य के जल संकटों को दूर करने के लिए जल जीवन मिशन छत्तीसगढ़ मॉडल प्रस्तुत है। इस क्षेत्र में सार्वजनिक निजी भागीदारी को शामिल करने की कोई आवश्यकता नहीं है। 2014 में प्रधानमंत्री पद संभालने के तुरंत बाद माननीय मोदी जी ने स्वतंत्रता दिवस पर राष्ट्र के नाम अपने पहले संबोधन में गांव की महिलाओं के लिए अपनी पीड़ा व्यक्त की, जो अपने परिवार के लिए कुछ लीटर पीने का पानी इकट्ठा करने के लिए रोजाना तीन से चार घंटे घूमती हैं। उन्होंने हर दरवाजे पर पेयजल की आपूर्ति के लिए जल जीवन मिशन शुरू करने का प्रण लिया। यह कार्य कैबिनेट मंत्रियों को सौंपा गया था, जिसके लिए परियोजना को पूरा करने के लिए तीन दशमलव पाँच लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए थे। जल्द ही नीति आयोग और अन्य सरकारी एजेंसियों ने मिशन पर काम करना शुरू कर दिया। मीडिया और समाचार चैनलों ने योजना और निष्पादन कार्य पर चर्चा के लिए विशेषज्ञों को आमंत्रित किया ताकि हम भविष्य के जल संकटों को दूर कर सकें। दुर्भाग्य से मिशन के लक्ष्यों को प्राप्त किए बिना व्यर्थ प्रयासों पर सभी निधियों का दुरुपयोग किया गया है। इस प्रकार मिशन सफल नहीं हो सका। जमीनी हकीकत के लिए काम करने वाले कार्यकर्ता स्थानीय स्तर पर उपलब्ध जल संचयन के लिए ट्रेडिशनल मेथड्स जैसे जल संग्रहण के लिए उपयुक्त सिविल कंस्ट्रक्शन कार्यों में लग गए। यह जल कृषि उपज को सिंचित करने मात्र ही सीमित था, अत घर घर में जल पहुंचाने के उद्देश्य की पूर्ति नहीं हो सकी। इस तरह न्यूज चैनल्स पर एक्सपर्ट्स के डिस्कशंस को दिखाने और स्थानीय जल संचयन के निर्माण कार्यों में ही सरकार के बजट की पूरी धन राशि खर्च हो गई और मोदी जी का सुनहरा स्वप्न जल जीवन मिशन असफलता की भेंट चढ़ गया। जल जीवन मिशन को सफल बनाने के लिए आवश्यक था कि निकटतम समुद्र तट से पानी को लिफ्ट करके सूखाग्रस्त स्थानों में पानी की झील निर्माण करते हुए नदी के उद्गम स्थल में भेज दिया जाए। चित्र में सी वाटर रिसाइकलिंग को दिखाया है। जल जीवन मिशन की सफलता को स्कूल की छात्रा शगुन महाजन ने वर्ष 2019 में भिलाई में आयोजित विज्ञान प्रदर्शनी में प्रस्तुत मॉडल से दर्शाया था। बाद में उसके मॉडल का लेख प्रतिष्ठित बच्चों की पत्रिका ब्रेन फीड अक्टूबर 2019 अंक में प्रकाशित भी हुआ। छात्रा ने मॉडल से बताया कि ईश्वर ने हमें आधा जल चक्र दिया है और पाइपलाइन नेटवर्क से पानी को उठाकर नदी के उद्गम स्थल तक पंप की सहायता से जल चक्र को पूरा किया जा सकता है। रास्ते में उपयुक्त ऊंचाई पर विशाल समुद्री जल झील का निर्माण करके संग्रहित पानी से नमक निकालने के संयंत्र लगाए जाएंगे।
नमक मुक्त पानी को राज्य में बहने वाली नदियों में छोड़ा जाएगा। इससे नदी और जमीन के जलस्तर में कभी कमी नहीं होगी। यह सोचने का विषय है कि करोड़ों लोगों को रोजगार देने वाली इस सोशल इंजीनियरिंग परियोजना की ओर छत्तीसगढ़ सरकार का ध्यान किसी अधिकारी द्वारा अभी तक क्यों नहीं लाया गया। प्रस्तुत वीडियो से हम श्री राहुल गांधी का ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं कि वे छत्तीसगढ़ में इस योजना को लागू करें जिससे असंख्य लोगों को रोजगार मिल सके और छत्तीसगढ़ राज्य खुशहाली की ओर बढ़े।